नमस्कार दोस्तों, सौंफ और जीरा के फायदे या लाभ ढेर सारे होते हैं। सौंफ और जीरा एक प्रकार के मसाले हैं जिनका उपयोग कई तरह के व्यंजन और पेय पदार्थों को बनाने के लिए किया जाता है। वैसे तो सौंफ और जीरे को अलग-अलग तरीके से उपयोग किया जाता है, लेकिन इन दोनों को साथ में इस्तेमाल करने से भी कई स्वास्थ्य लाभ होते हैं। दोस्तों, अगर बात करें सौंफ की तो सौंफ में carbohydrate, fibre, calcium, magnesium, potassium, phosphorus, magnesium, sodium, zinc, copper, thiamine, manganese, iron, vitamin C, vitamin A, vitamin D, vitamin K और विटामिन बी सिक्स जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। दोस्तों, और जीरा में calcium, potassium, copper, zinc, manganese, iron, magnesium, vitamin A, vitamin B, vitamin E और विटामिन सी जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। दोस्तों, सौंफ और जीरा खाना स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके इसके सभी बेनिफिट्स को जान लेते हैं। नंबर वन, सौंफ और जीरा का साथ में सेवन करने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाया जा सकता है। जो लोग बुखार, सर्दी, जुकाम, खांसी जैसे रोगों से बहुत जल्द प्रभावित हो जाते हैं, उन्हें नियमित रूप से सौंफ और जीरा का सेवन करना चाहिए, इससे लाभ होगा। नंबर टू, सौंफ और जीरा का सेवन आंखों के लिए अत्यधिक लाभदायक होता है। सौंफ और जीरा में ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो आंखों की रोशनी को बढ़ाने, आंखों की रोशनी को नियंत्रित रखने के साथ-साथ आंखों को स्वस्थ रखने में मददगार होते हैं। आंखों से जुड़े रोगों से सुरक्षित रहने के लिए सौंफ और जीरा का सेवन करना लाभकारी होता है। नंबर थ्री, सौंफ और जीरा का सेवन करना पाचन तंत्र के लिए गुणकारी होता है। पाचन तंत्र से जुड़ी परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए सौंफ और जीरा का सेवन करें, यह पाचन तंत्र को स्वस्थ रखने में सहायक होते हैं। गैस, मतली, अपच और पेट दर्द की समस्या को दूर करने के लिए आधा चम्मच जीरा के साथ थोड़ा सौंफ मिलाकर खाएं, इससे यह परेशानी तुरंत ठीक जाएगी। नंबर फोर, सौंफ और जीरा खाने के फायदे वजन को नियंत्रित रखने में काफी मददगार होते हैं। अधिक वजन से परेशान लोगों की इस समस्या को दूर करने के लिए सौंफ और जीरा का सेवन करना फायदेमंद होता है। सौंफ और जीरा में ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो शरीर के मेटाबॉलिज्म को बढ़ाकर वजन को घटाने में मदद करते हैं। नंबर फाइव, सौंफ और जीरा विटामिन ई, विटामिन ए जैसे कई पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं, जिनका सेवन करना त्वचा के लिए बेहद हितकारी माना जाता है। त्वचा संबंधी रोग जैसे कील, मुहांसे, खुजली, लालिमा जैसी समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए सौंफ और जीरा का सेवन करें, इससे त्वचा प्राकृतिक रूप से स्वस्थ रहती है।
दोस्तों, इसके बाद हम सौंफ और जीरा से संबंधित कुछ प्रश्नों का उत्तर जानेंगे, जैसे कि सवाल नंबर वन, हरी सौंफ खाने के क्या फायदे हैं? दोस्तों, हरी सौंफ का खाने के फायदे कई होते रखते हैं। हरी सौंफ खाने से मुंह की दुर्गंध व दांतों से जुड़ी समस्याओं से बचा जा सकता है। शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने, खून साफ करने और खून संबंधी सभी समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए हरी सौंफ का मिश्री के साथ सेवन करें। इसके अलावा महिलाओं में मासिक धर्म से संबंधित समस्याएं जैसे अनियमित रक्तस्राव, पेट दर्द, मतली या उल्टी आदि को ठीक करने के लिए हरी सौंफ का सेवन करना फायदेमंद होता है। सवाल नंबर टू, भुनी हुई सौंफ खाने के क्या फायदे हैं? दोस्तों, भुनी हुई सौंफ खाने के फायदे भी कई होते हैं। भुनी हुई सौंफ खाने से पेट संबंधी समस्याओं से बचा जा सकता है। दस्त के दौरान आम में खून आना जैसी परेशानियों को दूर करने के लिए भुनी हुई सौंफ और मिश्री को बराबर मात्रा में मिलाकर इसका पाउडर बना लें। इस पाउडर का दिन में दो से तीन बार सेवन करने से दस्त की समस्या ठीक हो जाती है। भुनी हुई सौंफ खाने से हाथ पांव में जलन की परेशानी को दूर किया जा सकता है। इसके अलावा भुनी हुई सौंफ का सेवन करना वात, पित्त, हृदय और मस्तिष्क से जुड़े कई रोगों से सुरक्षित रखने में मदद करता है। सवाल नंबर थ्री, सुबह खाली पेट जीरा खाने के क्या फायदे होते हैं? दोस्तों, सुबह खाली पेट जीरा खाने के फायदे कई होते हैं। जीरा में iron, calcium, copper, potassium, manganese और कई मिनरल्स पाए जाते हैं, जिनका खाली पेट सेवन करने से पेट, हृदय और हड्डियों से संबंधित समस्याओं बचा जा सकता है। अक्सर बड़े बुजुर्गों को कई स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं घेर लेती है, जिनसे सुरक्षित रहने के लिए उन्हें खाली पेट जीरा खाने की सलाह दी जाती है, क्योंकि खाली पेट जीरा खाना स्वास्थ्य के लिए हितकारी होता है। सवाल नंबर फोर, भुना हुआ जीरा खाने के क्या फायदे होते हैं? दोस्तों, भुना हुआ जीरा खाने के फायदे कई होते हैं। भुना हुआ जीरा खाने से पेट संबंधी परेशानियां जैसे कब्ज, गैस, उल्टी, मतली, दस्त आदि से बचा जा सकता है। पेट से जुड़ी किसी समस्या को ठीक करने के लिए भुना जीरा का खाएं, यह फायदेमंद होता है। इसके अलावा भूख बढ़ाने के लिए भी भुने हुआ जीरा के चूर्ण को नियमित रूप से खाएं, इससे भूख बढ़ने में मदद मिलती है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो से आपको अच्छी जानकारी मिली होगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी जरूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.